Welcome to lecture of operating system. इस लेक्चर में हम operating system का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसे page fault कहा जाता है एंड page replacement, ये दो डिफरेंट कॉन्सेप्ट हैं। ऑल्दो ये एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड हैं, लेकिन इनको हम विद example समझेंगे कि ये कॉन्सेप्ट हैं क्या, page fault कब अकर होता है और कैसे अकर होता है, उसको ओवरकम कैसे किया जाता है और page replacement की ज़रूरत कहाँ पे पड़ती है और क्यों पड़ती है और उसको किस तरह से हम केटर करते हैं अपने सिस्टम के अंदर। तो इसको एक example के साथ समझते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है, सपोज करें कि we have a program X that have a five K B memory, या एक प्रोग्राम एक्स है जिसको फाइव के बी memory चाहिए है, ठीक है। तो हमारे पास अगर आप यहाँ पे अब देखें, ये जो आपको एक नज़र आ रहा है सेकेंडरी memory, for example हमारी हार्ड डिस्क भी हो सकती है, एसएसडी भी हो सकती है, सेकेंडरी मेमोरीज कहलाती हैं। तो हमारी जो सेकेंडरी memory है उसमें कुछ पेजेस बन जाते हैं, हर पेज का साइज सेम होगा। जिस तरह मैंने इस example में लिखा हुआ है साइड पे वन के बी, कि ये पेज वन भी वन के बी का है, पेज टू भी वन के बी का है, थ्री भी वन के बी का है, पेजेस बन जाते हैं। और एक चीज़ और, हमारा जो operating system होता है ना, जब उसमें ये सेकेंडरी memory के पेजेस बनते हैं तो ये पेजेस मिलियंस के अंदर होते हैं। ऐसा नहीं है कि आठ दस पेज बन गए, क्योंकि आपको पता है हमारी जो हार्ड डिस्क है या जो सेकेंडरी memory होती है उसकी तो कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो ये मिलियंस होते हैं पेजेस। और लाजमी नहीं है कि वन के बी का ही एक पेज हो, टू के बी का भी हो सकता है। हमारे कुछ जो लेटेस्ट operating system है उसमें जो एक पेज होता है उसका साइज फोर के बी तक भी होता है, ठीक है। तो पेजेस इससे ज्यादा साइज के भी हो सकते हैं। तो ये मैंने सिर्फ समझाने के लिए आपको कहा कि वन के बी है, लेकिन अगर वन के बी का पेज है तो जितने भी पेज होंगे वो वन के बी के होंगे। ऐसा नहीं होगा आप किसी पेज को कहें कि वो वन के बी का है, नेक्स्ट पेज टू के बी आ गया, इस तरह से नहीं होगा। तो अब देखें ये जो हमारे पास एक्स प्रोग्राम था इसको फाइव के बी memory चाहिए थी। अब मैंने यहां पे लिख दिया P one, P two, P three, P four और पी फाइव, कि ये इन फाइव पेजेस पे ये प्रोग्राम लोड हो गया, ठीक है। हमारा एक्स प्रोग्राम इन फाइव पेजेस पे लोड हो गया, उसका वन के बी पेज वन पे चला गया, अगला वन के बी पेज टू पे चला गया, तो फाइव के बी इस तरह से पूरा हो गया। बाकी ये जो नीचे खाली आपको स्पेस, एम्प्टी स्पेस नजर आ रही है, यहाँ पे कोई और प्रोग्राम होगा और ये सो ऑन है, ये खत्म नहीं होगी, ये स्पेस चलती जाएगी। जिस तरह मैंने कहा कि मिलियंस ऑफ पेजेस होंगे। तो हमारे प्रोग्राम को फाइव के बी memory चाहिए थी, इस तरह से वो प्रोग्राम आ गया इन पेजेस के ऊपर, ठीक है। वन के बी का एक पेज है, उसने फाइव स्लॉट्स यहाँ पे ऑक्यूपाई कर ली। अब जो सेकंड स्टेप होता है ना, वो ये होता है कि हमने सेकेंडरी memory से लोड करवाना होता है अपने प्रोग्राम को मेन memory के अंदर। ये हमारे पास मेन memory है, जिसको हम प्राइमरी memory भी कहते हैं, जिसको हम रैम बोलते हैं, वहां पे हमने लोड करवाना होता है। मेन memory में जो चीज, जो पार्टीशन होती है ना, उसको बोलते हैं फ्रेम। जो हमारी सेकेंडरी memory है वहां पे जो पार्टीशन है उसको बोलते हैं पेज, और हर पेज का साइज सेम होता है। इसी तरह प्राइमरी memory की पार्टीशन को हम बोलते हैं फ्रेम, और हर फ्रेम का साइज सेम होगा जो हमारी सेकेंडरी memory में है। अगर सेकेंडरी memory में पेज का साइज वन के बी है तो यहां पे भी हर फ्रेम का साइज वन के बी होगा, ना इससे ज्यादा होगा ना इससे कम होगा। तो अब सपोज करें कि हमारे पास ये जो हमारा प्रोग्राम था जिसको फाइव के बी memory चाहिए थी, फाइव पेजेस पे वो आया था, उसका पेज नंबर वन जो है हमारे फ्रेम वन पे हमने कह लें कि लोड करवा दिया, और जो पेज नंबर थ्री है वो फ्रेम टू पे आ गया, पेज नंबर फाइव जो है वो फ्रेम फोर पे आ गया। सपोज करें कि हमारे केस में इस तरह से हो गया, ठीक है, कि उसके पांच पार्ट थे लेकिन पांच में से तीन हमने मेन memory में या प्राइमरी memory में लोड करवा दिए। अब मेन memory में एक हमारे पास पेज टेबल बन जाता है, जिस तरह यहां पे लिखा हुआ पेज टेबल। पेज टेबल क्या होता है, उस पेज टेबल में ये रिकॉर्ड होता है कि पेज वन कहां पे पड़ा हुआ है। ये तो मैंने आपको समझाने के लिए इस तरह से लिख दिया था ना यहाँ पे इसमें, लेकिन अदरवाइज तो ये इस तरह होगा, पेज टेबल बनेगा, उसमें होगा रिकॉर्ड के पेज वन जो है वो फ्रेम वन में पड़ा हुआ है, पेज थ्री फ्रेम टू में पड़ा हुआ है और पेज फाइव फ्रेम नंबर फोर में पड़ा हुआ है। ठीक है, ये पेज टेबल बन जाएगा। इसके बाद क्या होगा, जो सीपीयू है, सीपीयू को पेज की जरूरत पड़ेगी अपनी फंक्शनैलिटी या उस, उसको प्रोसेस करवाने के लिए पेज की जरूरत पड़ेगी। अब सपोज करें सीपीयू ने रिक्वेस्ट किया पेज नंबर वन, सीपीयू को इस टेबल से पता लगेगा, इस पेज टेबल से पता लग जाएगा कि पेज नंबर वन जो है वो फ्रेम वन पे पड़ा हुआ है और वो उसको प्रोसेस कर देगा। यानी इसमें memory मैनेजमेंट यूनिट एक रोल प्ले करेगा इस पेज को लोकेट करने के लिए सीपीयू के लिए। तो अब ये तो एक सिंपल सा हो गया कि उसको पता लग गया। यहां पे हम सपोज करते हैं सीपीयू को चाहिए पेज नंबर टू। अब पेज नंबर टू जो है एक्स प्रोग्राम का पेज नंबर टू चाहिए, ठीक है उसको। अब जो पेज नंबर टू है वो टेबल देखेगा, सीपीयू टेबल में देखेगा कि यहां पे पेज वन भी पड़ा है, थ्री भी पड़ा है, फाइव भी पड़ा है, पेज नंबर टू तो है ही नहीं है। जब उसको पेज नंबर टू इस memory में नहीं मिलेगा तो यहां पे page fault अकर होगा। ठीक है, इस कंडीशन को हम कहेंगे page fault. तो page fault को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि हमें हमारे सीपीयू को अपनी प्रोसेसिंग के लिए जिस पेज की जरूरत हो वो वाला पेज हमारी मेन memory में या प्राइमरी memory में ना अवेलेबल हो तो page fault अकर होगा। जिस तरह हमारे केस में हुआ, सीपीयू को यहां पे चाहिए था पेज नंबर टू, उसने जो पेज टेबल है उसमें देखा पेज वन थ्री फाइव है, पेज टू तो है ही नहीं, तो यहां पे page fault अकर होगा। अब इस page fault को ओवरकम कैसे करेंगे? अब page fault आ गया, इसको हम किस तरह से page fault को खत्म करेंगे या उस पेज को किस तरह से memory में लेके आएंगे? तो उसके लिए अगर आप ये एक diagram देखें, अभी ये देखने में आपको लग रहा होगा पता नहीं क्या बना है, कितना कॉम्प्लिकेटेड है, बिल्कुल ही इजी है, बहुत इजी diagram है, इसमें कुछ भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है। तो इसको देखते ही ये नहीं सोच लेना आप लोगों ने कि ये पता नहीं diagram में क्या है, ये तो कुछ समझ ही नहीं आएगी, ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल आपको सिंपल वे में बताने लगूं कि ये है क्या चीज। देखिए यहां पे ये बता रहे हैं, ये जो लोड एम है कि memory में एक पेज ने लोड होना है, यानी सीपीयू ने एक पेज लेना है, उस पेज को उसने प्रोसेस करना है।
एम से मुराद कोई भी आप कह लें कि एम नंबर पेज उसको चाहिए। सपोज करें हम अपनी example लेते हैं, हम अपनी example में कहते हैं कि सीपीयू को चाहिए यहाँ पे, हाँ, उसको चाहिए था पेज नंबर टू की हमने बात की थी, पेज टू चाहिए, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख भी तो अब हमें चाहिए page number two. Page number two यहाँ पे जो स्टेप वन नजर आ रहा है और ये लिखा हुआ है नीचे पेज टेबल, ये हमारे पास भी पेज टेबल है। उसने पेज टेबल में देखा, जिस तरह मैंने कहा था पेज टेबल में देखा, पेज टेबल में उसको मिला पेज वन थ्री फाइव टू तो मिला ही नहीं। जब टू नहीं मिला तो एक इंटरप्ट जनरेट हुई, memory management unit basically interrupt generate करता है जिसका नाम यहां पे लिखा हुआ ट्रैप। वो हमारे operating system को बताता है कि सीपीयू को प्रोसेसिंग के लिए पेज नंबर टू चाहिए है, लेकिन पेज नंबर टू उसको नहीं मिल रहा है। उसने operating system को बताया। Operating system ने क्या किया, स्टेप नंबर थ्री देखें, वो हमारी उसमें चला गया सेकेंडरी memory में। ये जिस तरह ये हमने सेकेंडरी memory बनाई है, सेकेंडरी memory में गया, जाके देखा कि क्या पेज नंबर टू है। उसने यहां पे देख लिया कि ये तो पेज नंबर टू पड़ा हुआ है। वो क्या करेगा, उस पेज को उठाएगा, bring in the missing page, नीचे फोर नंबर लिखा है bring in the missing page, कहां पे, फिजिकल memory में। फिजिकल memory से मुराद हमारी रैम ही है जिसको हम प्राइमरी memory भी कह रहे हैं। तो उसको यहां पे ले आएगा, यानी अब मैं अगर यहां पे लिख दूं वो bring in the main memory के पी टू यहां पे आ गया, ठीक है। जैसे ही पी टू यहां पे आएगा, फिर उसके बाद नंबर फाइव पे लिखा है रीसेट पेज टेबल, यानी पेज टेबल अपडेट होगा। पेज टेबल अपडेट क्या होगा, अब पेज टेबल इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। पेज टेबल में कौन से पे आया, वो फ्रेम थ्री पे आया, मैं यहां पे लिख देता हूं एफ थ्री, फ्रेम थ्री पे आया, कौन सा पेज आया, पेज टू आया। टेबल हमारा अपडेट हो गया। जब हमारा टेबल अपडेट होगा तो यहां पे देखें नंबर सिक्स पे लिखा है रीसेट इंस्ट्रक्शन। रीसेट इंस्ट्रक्शन का मतलब अब सीपीयू दोबारा उस पेज को देखेगा, पेज टू को इस टेबल में देखेगा और उस टेबल में उसको पता लग जाएगा फ्रेम थ्री पे पड़ा है, ठीक है। अब page fault अकर नहीं हुआ, उसको पेज नंबर टू मिल गया। एक तो ये कंडीशन थी, page fault भी समझ आ गया, हमने देख लिया पेज हमारे पास फिर किस तरह से memory में आएगा। अब एक और चीज जिसपे मैं आपको page replacement का कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, एक और चीज बता दूं, ये जो पेज टेबल बना है ना, हर प्रोग्राम का अलहदा से बनेगा। हमारा प्रोग्राम एक्स है, प्रोग्राम एक्स को फाइव के बी memory चाहिए, ये प्रोग्राम एक्स का पेज टेबल बना हुआ है। अगर कोई प्रोग्राम वाई होगा उसका पेज टेबल अलग बनेगा, प्रोग्राम ए होगा उसका पेज टेबल अलग बनेगा हमारे पास, ठीक है। तो अब देखें page replacement का कॉन्सेप्ट कैसे, अब इसको हम समझते हैं। अब फॉर example सीपीयू को नेक्स्ट टाइम पेज की जरूरत पड़ गई पेज नंबर फोर की। सीपीयू ने अपनी यहां पे इसको memory management unit एमएमयू के थ्रू देखा पेज टेबल में, पेज टेबल में उसने memory मैनेजमेंट यूनिट को कहा मुझे पेज नंबर फोर चाहिए। अब उसने देखा यहाँ पे पेज नंबर वन भी पड़ा है, थ्री भी पड़ा है, फाइव भी पड़ा है, टू भी पड़ा है, पेज नंबर फोर तो है ही नहीं है यहाँ पे। जब पेज नंबर फोर उसको नहीं मिलेगा, वो फिर एक इंटरप्ट या ट्रैप रिक्वेस्ट जो है वो जनरेट करेगा, जिससे operating system को बताएगा कि मुझे फोर नंबर के सीपीयू को फोर नंबर पेज चाहिए प्रोसेसिंग के लिए जो उसको नहीं मिला। Operating system क्या करेगा, हमारी इस सेकेंडरी memory में जाएगा, यहां देखेगा पेज नंबर फोर पड़ा है तो पेज नंबर फोर तो उसको मिल जाएगा, पेज नंबर फोर तो यहां पे पड़ा हुआ है। अब उसने क्या करना है, इस पेज को लोड करवाना है हमारी memory के अंदर। अब जब हमारी मेन memory के अंदर यानी रैम के अंदर, अब जब लास्ट टाइम पेज नंबर टू चाहिए था ना, तो मेन memory में एक फ्रेम हमारे पास एम्प्टी था, उसने वहां पे लाके उसको रख दिया था। अब पेज नंबर फोर को वो कहां पे रखेगा, ये तो सारा फिल है हमारे पास। देखें ना, फ्रेम फोर थे memory में, उन चारों फ्रेम पे कोई ना कोई पेज है, पेज नंबर फोर की तो उसको जगह ही नहीं मिल रही। अब पेज नंबर फोर के लिए जरूरी होगा कि इनमें से किसी एक पेज को रिमूव करे, उसकी जगह पे उसको रख दे। मसलन पेज वन को रिमूव कर दे, पेज वन की जगह पेज फोर रख दे, और फिर सीपीयू को पेज फोर मिल जाएगा अपने पेज टेबल में से, यानी पेज टेबल अपडेट होगा तो पेज वन की जगह लिखा आ जाएगा पेज फोर, वो फ्रेम वन में पड़ा है। लेकिन अब ये डिसाइड कैसे होगा कि इस पेज फोर को पेज थ्री के साथ रिप्लेस करना है, टू के साथ करना है या फाइव के साथ करना है? तो ये चीज कहलाती है page replacement. Page replacement की जरूरत उस वक्त पड़ती है जब एक page fault अकर हो जाता है, यानी हमारे सीपीयू को जो पेज चाहिए होता है वो memory में नहीं होता, page fault अकर हो गया। ठीक है, जब page fault अकर हो गया तो हमारा operating system देखता है, अगर तो वो हमारी सेकेंडरी memory में होता है उसको लाके लोड करवा देता है। अब अब operating system ने इस केस में हमारे वाले में देखा कि लोड करवाने के लिए उसके पास तो कोई स्पेस ही नहीं है, वो कहां पे उसको लोड करवाए, हमारी जो प्राइमरी memory है उसमें तो ऑलरेडी सारे पेजेस हैं, कोई एम्प्टी स्पेस है ही नहीं है। तो यहां पे page replacement algorithm को यूज किया जाएगा। Page replacement algorithm ये बताएगा कि आप पेज वन को रिप्लेस कर दें, पेज वन की जगह पेज फोर को रख दें, या पेज थ्री की जगह पेज फोर को रखें, या पेज फाइव की जगह पेज फोर को रखें। तो page replacement algorithm क्या होते हैं, हम अपने आने वाले लेक्चर्स में उनको भी डिस्कस करेंगे, वो किस तरह से डिसाइड करते हैं कि जिस पेज की डिमांड सीपीयू कर रहा है उस पेज को हमने, हमारे operating system ने सेकेंडरी memory से हमारी जो प्राइमरी या मेन memory है उसमें किस तरह से लोड करवाना है, और जब लोड करवाना है अगर वो ऑलरेडी फिल है तो किस तरह से उस पेज को रिप्लेस करवाएंगे। तो यहां पे फिर page replacement का कॉन्सेप्ट यूज होगा। उम्मीद है आपको इस लेक्चर में page fault और page replacement की समझ आ गई होगी, और यह भी पता लग गया होगा कि इन दोनों के दरमियान, जिस तरह मैंने स्टार्ट में कहा था, एक इंटर रिलेशन होता है, वो रिलेशन क्या है वो भी आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे। Thank you.